Hello friends, welcome to ross & tech मोवाइल का क्रेस दुनिया में बढ़ता ही जा रहा है सिर्फ इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में बढ़ता जा रहा है तो नए-एने प्रोडुक्ट लॉँच किया रहे हैं कंपणी की दुवारे नए-एने फीचर्स जो आड किया रहे है तो m-i ने जो है सबसे पहले m-i-8 जो है launch किया था और उन्होंने जो है अब उसे m-i-8 light launch कर दिया है तो आज उसके बारे में हम बात करेंगे तो मेरे इस video के साथ पूरा बने रहे तो देखते हैं कि m-i-8 के flexi smartphone m-i-8 का company ने कुछ समय पहले एक हलका version m-e-18 light launch कर दिया है यह phone जो है स्थांदार है design बढ़िया है specification के साथ कम कीमत पर आता है सबसे पहली बात यह है दूसरा जानते है कि इसका features क्या है smartphone glass और metal design के साथ आता है यह phone okay display जो है 6.26 inch की है और यह full HD plus है और notch वाली screen है इसमें तो processor देखते हैं तो processor अगर पैसे के साथ से देखा जाए तो यह snapdragon 660 है तो यह पैसे के साथ से तो सही है फिर snapdragon जो कीमत के साथ से बहुत अच्छा है और आगे देखते हैं यह phone में जो है 3 model उपलब में आपको और थर्ड वाले में 6GB का RAM और 128GB का जो है आपको रोम मिल जाएगा और रियर कैमरा की बात करें तो रियर कैमरा 12 प्लस 5 है तो मेगापिक्सल है और यह डूल कैमरा है इसलिए 12 और प्लस 5 और फ्रंट कैमरा जो है वीडियो कॉलिंग के लिए बहुत ही अच्छा दिया गया है यह 24 मेगापिक्सल है बैटरी पावर 3350 mAh के बैटरी है और इसमें सबसे मेन बात यह है कि इसमें फास्ट चार्जिंग होता है और फास्ट चार्जिंग के लिए जो है कि स्पेसल प्रसलिटी दीवी है 3.0 तकनिक सपोर्ट है इसमें और फोन के बैक में जो है फिंगर प्रिंट सेंसर वी दिया गया है इसके इस कितना होना चाहिए और मैं आपको फिर बताता हूं कि इसका प्राइस जो है ओनली 16600 रूपीज है स्टार्टिंग में फिर अगर आपको लेना है तो थोड़ा सा आप थोड़ा वेट करके लो तो थोड़ा रेट और भी कम हो जाएगा ओके दोस्तों आज के लिए इतना ह अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और मेरे इस चानल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल पटन पर क्लिक करना ना बोले अच्के लिए इतना ही धन्यवाद